राज इतना नीचे गिरेगा। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika UP rbl। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ बहुत ही ज़रूरी। आज एक शख्स ने बताई है विष्णु राज की वो सच्चाई जो आज तक किसी ने नहीं बताई। विष्णु राज के साथ में रहते थे विष्णु राज का भाई महादेव और विष्णु राज का एक दोस्त था जो कि उनके यहाँ हमेशा रहता था मालती के साथ में, जो काम करता था। उसने बताई ऐसी सच्चाई जो सुन के आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी कि विष्णु इतना नीचे गिर सकता है। क्या विष्णु ऐसा कर सकता है? आपने सोचा है? हमने सोचा है? हमने तो कभी नहीं सोचा था कि विष्णु इतने नीचे तक जाएगा। और मैंने ही नहीं, मुझे यकीन है आप लोगों ने भी नहीं सोचा होगा कि विष्णु इतना नीचे तक जाएगा। मगर दोस्तों, विष्णु की सच्चाई आपके सामने लाती हूँ और आप लोग सुन के दिमाग खराब। जब मैंने देखा, मैंने सुना, मैंने कहा विष्णु ऐसा कर सकता है, वो भी मालती के साथ, असंभव। मगर कहते हैं ना, जब इंसान का दिमाग खराब होता है तो इंसान कुछ भी कर सकता है, क्योंकि उसको सही और गलत का पता नहीं रहता। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, मालती जी को गए एक महीने से ऊपर हो गए। मालती जी को लगभग डेढ़ महीने हो गए इस दुनिया को छोड़े हुए, मगर अभी मालती जी को इंसाफ नहीं मिला है। फिलहाल विष्णु जी जेल में थे और बताया जा रहा है विष्णु जी की जो तबीयत है वो ज़्यादा खराब थी और जिस, जिसकी वजह से विष्णु राज को जो आ, मतलब आ, मेडिकल में वो बाहर हैं इस समय, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि विष्णु राज की तबीयत खराब थी तो मेडिकल लेके वो बाहर हैं। मगर दोस्तों, एक बात करते हैं विष्णु राज की, जैसे विष्णु राज की माँ और बहन के बारे में। लोगों का कहना है जब विष्णु राज महीनों का, विष्णु मालती केवल अपने अकाउंट से लाख, डेढ़ लाख, दो लाख कमाती थी और विष्णु राज जब कमाते थे दोनों के मिल के पाँच छः लाख रुपए जब मंथली कमाते थे तो माँ रोज का रोज मेहनत करती थी, तब वो कुछ खाती थी। अगर जिस दिन माँ ना काम करने जाए उस दिन नहीं खिला, क्योंकि विष्णु राज जो है अपनी माँ से अलग रहता था, अपनी माँ को ध्यान नहीं देता था। आज माँ को ध्यान दिए होता और आज अपनी बीबी के साथ और माँ के साथ रहता तो शायद मालती इतना बड़ा कदम ना उठाती, क्योंकि कहते हैं जब किसी के सामने एक लगाम रहती, हमारे सास ससुर बेशक हमसे गुस्सा होते, हमें शासन में रखते हैं, मगर हमें वो वो दिखाते हैं, हमारा ऊपर दबाव रहता, हम कुछ गलत सही कुछ करते हैं उसका हमारे ऊपर प्रभाव पड़ता, हम लोग नहीं करते। और दोस्तों वहीं पे विष्णु राज का एक बयान आया। विष्णु राज के साथ जो कहा गया इस समय विष्णु राज के ऊपर दहेज उत्पीड़न का लगी है धारा कि विष्णु राज ने दहेज के कारण मालती की जान ली। आ, मालती को मतलब मालती की सुसाइड जो हुई है, मालती की जो फांसी लगा के उसको मारे हैं सिर्फ दहेज के लिए। दोस्तों एक सवाल ही मैं आप लोगों से पूछती हूँ और मुझे यकीन है आंसर आप लोग ही दोगे। दोस्तों आप लोग बताइए, क्या क्या जो विष्णु राज है, विष्णु राज है जो अब मालती के ऊपर लाख डेढ़ लाख रुपए सिर्फ उसके जन्मदिन में खर्च करता था और सिर्फ उसके एनिवर्सरी जो आती थी वो खर्च करता था, और उसका जब सोने का हार बनवाया था तो ढाई तीन लाख का सोने का हार बनवाया था, तो वो विष्णुराज क्या सिर्फ दहेज के कारण मालती के साथ ऐसा कर सकता है? इस जगह पे आप लोग अपना दिमाग यूज करना और कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों क्या ये हो सकता है, ऐसा ऐसा कर सकता? ये रीजन कतई नहीं। हाँ ये हो सकता है कि विष्णु राज जो है राधिका के प्यार में पागल था, जिसकी वजह से मालती को हटाना चाहता, ये हो सकता, मगर दहेज का सरासर गलत है। दहेज की जो बात कही गई एकदम गलत। दोस्तों आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरी बात से अगर सहमत हो। और दोस्तों आप लोगों को पता है गोरखपुरी भौजी जी जो है वो अपने घर में नहीं है, वो वीडियो में रोती हैं, वो अपने घर से बाहर हैं, उनके यहाँ नोटिस गया था और वो घर से बाहर हैं। अभी प्रशासन इस पे जांच कर रही है। और गोलू जो जेल में है, गोलू के ऊपर आरोप लगा है कि गोलू जो किन्नरों को लेके वहां गए और प्रशासन के साथ दुर्व्यवहार किए और अभद्रता किए हैं, गंदा वो किए हैं, कपड़े जिसे कहते नहीं, जो किन्नर लोग गए थे वो कपड़े निकाल के नंग प्रदर्शन किए रहे थे और जो पुलिस वाले थे उनके प्राइवेट पार्टों को छू रहे थे, जिसकी वजह से पुलिस ने गोलू को तुरंत जेल में बंद किया और जो राधा राय हैं और साथ में गोरखपुरी भौजी जी के ऊपर नौ नौ धाराएं लगाई गई। फिलहाल गोरखपुरी भौजी जी अपने घर से अलग हैं, बाहर आ हैं अपने हस्बैंड के साथ, बच्चों के साथ, मगर जहां रहती थी वहां नहीं है, क्योंकि अभी प्रशासन इसमें क्या करता क्या नहीं। और यहाँ पे जो मालती जी के साथ रहते थे, जो मालती की हर एक वीडियो में रहते थे, दोस्त बन के रहे थे, जो प्रिया के हस्बैंड हैं, उन्होंने बताया है कि विष्णु राज मालती से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। हाँ, ये है मालती और विष्णु राज में झगड़े बहुत ज़्यादा होते थे, दोनों एक दूसरे को मारते पीटते थे, मुक्की मुक्का करते थे, काटते थे और यहाँ तक कि मालती ही ज़्यादा मार ले जाती थी, विष्णु राज कम मारते थे। मगर विष्णु राज जो है मालती से बहुत प्यार करते थे। उसके बाद जब यहाँ पे उसकी शादी होती है और इतना तो उनके महादेव यानी जो विष्णु राज का भाई है महादेव, वो भी नहीं इतना जानता है जितना कि वो बंदा जान रहा जो मालती और इनके साथ में रहता था। और कहा जा रहा कि जब वो हट गया, जब प्रिया से शादी हो रही थी तो लोगों ने कहा कि मालती उल्टे सीधे की वीडियो बनाती है, प्रिया भी ऐसे वीडियो बनाएगी, जिसकी वजह से वो अलग वीडियो अपनी फैमिली देखने लगा। जब वो फैमिली देखने लगा, अपनी शादी में इनवाइट किया था। सबसे बड़ी बात यह है कि वो अपनी शादी में मालती जी को और विष्णु राज को इनवाइट किया था। जब वो आ नहीं पाता था तो विष्णु राज और मालती जी उसकी शादी में नहीं गए, जिसकी वजह से और खटास था। और कहा जा रहा कि जब अर्जुन वर्मा के बच्चे का जन्मदिन था, उसी में प्रिया, मालती और जो मालती के साथ वीडियो बनाता था वो सारे लोग मिले थे करीब दो महीना पहले। और उसी बीच में एक इन, अन, वो एंट्री होती है अर्जुन वर्मा की। अर्जुन वर्मा उसी समय आते हैं, एंट्री करते हैं और एंट्री करने के बाद अर्जुन वर्मा जो हैं इतना नीचे गिर जाएंगे, क्योंकि अर्जुन वर्मा जानता था कि मालती जो है वो कुबेर का धन है, यानी कि पैसा कमाने का। जैसे राखी सावंत ना, राखी सावंत के साथ हुआ है, वैसे अर्जुन वर्मा मालती के साथ कर रहा था कि राखी सावंत आदिल को कोई नहीं जानता था, आदिल दुर्रानी को कोई नहीं जानता था, मगर वो फेम पाने के लिए मालती का सहारा लिया। वैसे ही वैसे ही अर्जुन मालती का सहारा लिया था, उसे भी यूट्यूब पे काम करना था। उसने देखा कि ये लोग अभी साल दो साल पहले गरीब थे, कुछ नहीं था खाने पीने, साल भर में इतना कमाए कि खाने पीने। उसने सोचा कि मालती के साथ हम वीडियो बनाएंगे, मालती के साथ फेमस होंगे तो मैं पैसा रुपया हो जाएगा। वो भी अरमान मलिक बनना चाहता था। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अगर ये अर्जुन वर्मा ना आता इनके बीच में, जो आज सब लोग को उसको बोल रहे हैं, विष्णु राज को बोला है ऐसा है वैसा, अगर ये अर्जुन वर्मा नाम का कीड़ा ना आया होता तो आज मालती हम लोगों के बीच में होती। क्योंकि मालती और अर्जुन मालती और विष्णु राज के बीच में झगड़े तो होते थे, बट दोनों लोगों में प्यार भी था, मगर तीसरा बंदा आ गया। जब मालती और अर्जुन के बीच में, मालती और विष्णु राज के बीच में झगड़े होते थे तो ये अर्जुन वर्मा बीच में आ गया और वो उसको फ़ोन करता, हाँ ऐसा है वैसा है। तो मालती को ये लगता था कि विष्णु राज मुझे प्यार नहीं करता, मुझे अर्जुन वर्मा करता। मगर जब वो शादी विष्णु राज ने अर्जुन वर्मा से करवा दी और अर्जुन वर्मा जब ले जाके उसको दो कहाँ छोड़ा, उस मालती ने तो कहा कि अर्जुन वर्मा के साथ मैं एक भी रात नहीं बिताई हूँ, मगर समाज ये मानेगा भाई तुम कहाँ थी हैं अगर अर्जुन के साथ नहीं थी। क्योंकि मालती ने एक हाल ही में वीडियो डाला था दो दिन के, एक दिन के बाद कि मैं अर्जुन के साथ हूँ और जब मुझे, मैं अब आ ही गई हूँ तो अर्जुन और अर्जुन की, आ, अर्जुन की जो पहली वाली बीबी और मैं, मैं और अर्जुन वीडियो से कमाऊंगी और अर्जुन की जो पत्नी है हम दोनों बहनें रह के और एक रोटी में आधी आधी रोटी खा के रह जाएंगे हम लोग, मगर विष्णु राज के साथ नहीं जाएंगे, ऐसे मालती के वचन थे। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इस जगह पे सबसे बड़ा दोषी कौन दिख रहा है। मेरे नज़रिया से तो सबसे बड़ा दोषी सिर्फ और सिर्फ अर्जुन वर्मा दिख रहा है। अर्जुन वर्मा, अगर अर्जुन वर्मा ना आता तो मालती इस दुनिया में होती, मालती यहाँ से जाती ना। मालती के साथ इतना बड़ा, चाहे मालती ने खुद किया हो या विष्णु राज के जरिए हुआ हो, इतना बड़ा ना होता। मगर इन सब के पीछे सिर्फ और सिर्फ कौन है? अर्जुन वर्मा है। मगर पता नहीं पुलिस प्रशासन अर्जुन वर्मा को क्यों नहीं पकड़े। यही सवाल थे किन्नरों के। किन्नरों ने यही कहा था अर्जुन वर्मा राधिका को, राहुल को बंद किया जाए, और क्योंकि मतलब दोषी तो चारों लोग हैं तो फिर सिर्फ विष्णु राज को ही क्यों। मगर दोस्तों एक तरफ देखा जाए तो सबसे ज्यादा बिगड़ा किसका बिगड़ा? विष्णु राज का। विष्णु राज का परिवार टूट गया, विष्णु राज का बच्चा बिखर गया, विष्णु राज का पूरा घर तहस नहस हो। में किसी का कुछ नहीं गया, गया तो सिर्फ और सिर्फ विष्णु राज का गया। तो दोस्तों आप लोग हमारी बातों से सहमत है कि नहीं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं सबसे ज़्यादा दोषी अर्जुन वर्मा है कि नहीं, आप लोगों की ही नज़र में आप लोग कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं करती बंद। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों, आज है नया साल, आप सभी लोगों को नए साल की बहुत बहुत बधाई। दोस्तों हमारा सन 2023 बहुत बेकार गया था, स्टार्टिंग में ही तो पूरा साल ही हम लोगों का बेकार गया। मगर मैं भगवान से प्रेयर करूंगी हाथ जोड़ के कि जो गया है अब तो हम लोगों के बीच में वापस नहीं आ सकता, मगर आगे आने वाला जो समय है हम लोगों का वो अच्छा जाए, हमारी फैमिली का अच्छा जाए, हमारे मायके पक्ष का अच्छा जाए। हमारी भाभी का सिंदूर तो चला गया, हम लोग नहीं ला सकते, मगर जो भी खुशियों के हकदार हैं वो खुशी उनकी लाइफ में आए। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं करती हूँ बंद और कल मिलती हूँ अच्छे से वीडियो में। तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, मस्त रहे, स्वस्थ रहे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। मैं मिलती।